नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, बिल्कुल भारत के ब्रेक फेल हो चुके हैं, खासकर की भारतीय अर्थव्यवस्था के, क्योंकि दो ऐसी खबरें निकलकर सामने आई हैं जिन्हें जब मैं आपको बताऊंगा तो आप भी यही कहेंगे, क्योंकि सारे के सारे रिकॉर्ड ध्वस्त किए जा चुके हैं। और मैं आपको पिछले एक साल से कह रहा हूं कि जो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार है, जो भारत का खजाना है, आप देखिएगा भारत इसी के दम पर अपनी अर्थव्यवस्था को दोबारा रिबिल्ड करेगा और भारतीय अर्थव्यवस्था का ये इंजन बनकर आएगा। और ऐसा हो भी रहा है। आपको याद होगा, अब से तीन दिन पहले मैंने आपको खबर दी थी कि भारत की जो जीडीपी की ग्रोथ रही है पिछले क्वार्टर में, वो रही है बीस दशमलव वन, और ये दुनिया में सबसे फास्ट है। उदाहरण के तौर पर जो भारत का सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी है चाइना, चाइना की सेम क्वार्टर में जो जीडीपी ग्रोथ थी वो सात दशमलव नौ थी, यानी लगभग लगभग तीन गुना भारत की जीडीपी ग्रोथ चीन से ज्यादा है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देखकर कंफर्म भी कर सकते हैं। लेकिन अब दो ऐसी बड़ी खबर निकलकर सामने आई हैं जिन्होंने तो पूरा खेल ही पलट कर रख दिया है। दरअसल आप पहले स्क्रीन पर देखिए, भारत का अगस्त के महीने में जो एक्सपोर्ट है वो पैंतालीस फीसदी बढ़ा है। जी हाँ, और इसका क्या मतलब है? मतलब कि अगर भारत पहले सौ रुपए का सामान एक्सपोर्ट कर रहा था, दुनिया भर में बेच रहा था, अब वो एक सौ पैंतालीस रुपए हो चुका है और ये महीना दर महीना बढ़ रहा है। आपको याद होगा कि पिछले महीने भी जुलाई महीने के एक्सपोर्ट के आंकड़े बताए थे, जिसमें भारत का एक्सपोर्ट तैंतीस फीसदी बढ़ा था और अब ये पैंतालीस फीसदी बढ़ा है, यानी कि महीने दर महीने ये रैपिड तरीके से आगे बढ़ रहा है और भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए ये बहुत ज्यादा पॉजिटिव साइन है। और ये तो कुछ भी नहीं, अब दूसरी खबर जानिए जो इससे भी बढ़कर है। दरअसल आपको पता होगा कि भारत सरकार को जीएसटी को लेकर हमेशा से बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया जाता है कि जीएसटी गलत लगा दी, जीएसटी नहीं लगानी चाहिए थी, इससे देश की अर्थव्यवस्था डूब गई। लेकिन स्क्रीन पर आप देखिए, भारत का अगस्त महीने में जो जीएसटी कलेक्शन है वो 1.12 ट्रिलियन रुपये में हुआ है। जी हाँ, और लगातार दो महीने हो गए हैं जब भारत का जीएसटी कलेक्शन एक ट्रिलियन रुपये को क्रॉस कर चुका है। और जब इतना ज़्यादा कलेक्शन आता है, इतना ज़्यादा टैक्स आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अब हमारी अर्थव्यवस्था पटरी पर आ चुकी है, लोग अब कमा भी रहे हैं और साथ ही खर्च भी कर रहे हैं। और इसके लिए आपको देखिए, हमारे जो ईमानदार व्यापारी वर्ग है, जो ईमानदारी से अपना जीएसटी भर रहा है, उसे भी धन्यवाद देना चाहिए। देश की प्रगति में वो बहुत ज़्यादा योगदान दे रहे हैं, क्योंकि जीएसटी से अल्टीमेटली जो देश में बड़े-बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं उन्हें भी तेजी से आगे बढ़ाया जाएगा। और ज़्यादा जीएसटी कलेक्शन हो रहा है, मतलब कि हम अब ज़्यादा सड़कें बना सकेंगे, ज़्यादा पुल, ज़्यादा फ्लाईओवर, इसके अलावा सुविधाएं अब ज़्यादा बढ़ सकेंगी। तो यानी कि भारतीय इकोनॉमी अब अपने चारों पहियों पर लौट आई है। पहले जो सिर्फ भारतीय विदेशी मुद्रा भंडार के सहारे थी, अब ये पूरी तरीके से ब्रांड न्यू कार की तरह आगे बढ़ रही है। और उम्मीद करते हैं कि जो बाकी के सेक्टर हैं वहां पर भी इकोनॉमी तेजी से पटरी पर लौट आए और चीन के हम बहुत ज़्यादा करीब पहुंच जाए आने वाले कुछ ही सालों में। हालांकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा, साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और हाँ, चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.